Welcome back everyone. इस एपिसोड में बात करेंगे इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड के बारे में। ज़बरदस्त कंपनी है, हर कोई जानता है इस कंपनी के बारे में। दो लाख सत्ताईस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है। सिर्फ पी वाइज देखोगे तो आपको शायद सस्ती नजर आएगी, बट जनरली ऐसा होता नहीं है। अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं इस कंपनी के बिजनेस की, तो एंटायर हाइड्रोकार्बन वैल्यू चेन यहाँ पे कंपनी के पास में refining, pipeline, transportation, marketing of petroleum products to R and D, exploration and product, मतलब पूरी वैल्यू चेन जो है कंपनी अकेले प्रोवाइड करती है। तो मुझे लगता है वो बहुत बड़ी चीज़ है। एंड आप यूज केस जो जनरली लोग समझते हैं वो सिर्फ पेट्रोल पंप्स तक समझते हैं, बट यूज केस बहुत ज़्यादा होता है, बड़ी फैक्ट्रीज के अंदर यूज होता है, ट्रांसपोर्टेशन के अंदर यूज होता है, पेट्रोल को ट्रांसपोर्ट करना रहता है, बाय एंड सेल ऑर्डर्स होते हैं जब इंडिया यहाँ पे बाय करता है पेट्रोल को एंड उसे रिफाइन करके दूसरी कंट्रीज को बेचता है। तो बहुत सारे बिजनेस एस्पेक्ट्स रहते हैं इस कंपनी में, सिर्फ एक वो रिटेल वाला नहीं होता। फिर एविएशन के लिए यहाँ पे पेट्रोल चाहिए होता है, तो बहुत सारी चीज़ें हैं। लास्ट थ्री इयर्स का सेल्स ग्रोथ ट्वेंटी परसेंट पे है, फाइव इयर्स का सेल्स ग्रोथ फोर्टीन पॉइंट एट परसेंट पे है। देखो एक बार ग्रोथ मुझे लगता है यहाँ पे एक बार को रुकती है। क्यों रुकती है एक बार को ग्रोथ? बिकॉज हम लोग इस समय एक हाई इंटरेस्ट रेट एनवायरनमेंट के अंदर है। जब भी लोन्स जो हैं यहाँ पे ज्यादा डिसबर्स नहीं होंगे तो होगा क्या है कि उससे एक बड़े लेवल के ऊपर प्रॉब्लम आती है। प्रॉब्लम क्या आती है कि इकोनॉमी उतनी तेजी से ग्रो नहीं करेगी। आपको बड़ा बिजनेस बनाने के लिए चाहिए कि मेरे को पैसा मिले, पैसा आप तब लेना प्रेफर करोगे जब इंटरेस्ट रेट कम होंगे। तो वो चीज यहाँ पे देखने को मिलती है। अब आप छोटे लेवल पे समझना चाहो तो आप समझो, आप गाड़ी एक दो महीना डिले कर लोगे कि चल यार इंटरेस्ट कम भरना पड़ेगा, कम इंटरेस्ट रेट में मिल जाएगा। तो वैसे करके आप सिनारियो समझें लॉन्ग, एक छोटे स्केल पे भी आप समझ सकते हैं, एक बड़े स्केल पे भी आप समझ सकते हैं। ऐसी कोई बड़ी मैन्युफैक्चरिंग फर्म होगी या बड़े कोई अगर उन्होंने ऑर्डर्स देने हैं फॉर you know aeroplanes हो गया, इसके अलावा यहाँ पे कोई कंट्री अगर ऑर्डर करना चाह रही है, तो वो बहुत सारी चीजें जो है यहाँ पे आपको इस एस्पेक्ट पे काउंट करनी पड़ती है, जिसकी वजह से सेल्स के अंदर हमें प्राइमरली एक ड्रॉप देखने को मिला, बट मार्जिन यहाँ पे इंप्रूव हुए। 16,500 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट और 9,225 करोड़ का नेट प्रॉफिट बना। अच्छा देखो इस कंपनी का पेग रेशियो भी नेगेटिव के अंदर है। अब यहाँ पे क्योंकि देखिए barriers to entry in this market काफी ज्यादा है, आप अगर चाहें भी तो ऐसी कंपनी नहीं बना सकते। आप एक पेट्रोल पंप के लिए लाइसेंस वगैरह ले सकते हैं, वो एक ऑल टुगेदर दूसरी चीज है। पर अगर, अगर आप चाहें कि मैं IOC जैसी कंपनी स्टैब्लिश कर लूंगा तो उसके लिए आपको बहुत ही ज्यादा कैपिटल चाहिए। तो वो जो है एक बहुत ही एडेड एडवांटेज मिलती है इस कंपनी को। तो ले दे के जो कॉन्सेंट्रेशन है वो कुछ ही कंपनीज के हाथ में आती है। 10 नवंबर 2023 को लास्ट 5 रुपए का dividend हमें कंपनी के द्वारा देखने को मिला था। IOC के अराउंड न्यूज आपको काफी ज्यादा मिल जाएगी। आज के दिन में स्टॉक के अंदर हमें एक अच्छा ब्रेकआउट भी देखने को मिला है, तो उसको समझते हैं सबसे पहले। देखो टॉप से हुआ क्या है कि यहाँ पे एक चैनल पैटर्न बनना चालू हुआ है, जिसके साथ में स्टॉक जो है हमें नीचे ड्रैग डाउन होता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ से क्रूशियल सपोर्ट तो इसका काफी नीचे है, बट अगर हम लोग बात करते हैं एक सपोर्ट जोन की तो आप देखेंगे कि वो क्लोज टू ये जोन रह सकता है। 136 रुपीस का ये जोन है। अगर हम लोग 136 रुपीस के जोन की बात करें तो ये टॉप से ऑलमोस्ट 30 परसेंट के आसपास का जो है डाउन साइड है। तो यहाँ पर 136 रुपीस पे एक अच्छा सपोर्ट जोन है इस पर्टिकुलर कंपनी के लिए। जिस ट्रैक के साथ में स्टॉक अभी नीचे जा रहा है, ये पॉसिबिलिटीज ज्यादा बनते हुए नजर आ रहे हैं कि इस लेवल तक भी सपोर्ट प्राइस तक भी स्टॉक के पॉसिबिलिटीज है। दूसरी चीज, यहाँ से अगर ब्रेकआउट आता है तो इनिशियली ये 180 रुपीस का लेवल है, ये बीट हुआ तो हेड होगा स्टॉक 52 वीक हाई 195.35 की तरफ। ये लेवल बीट होता है तो स्टॉक यहाँ से हमें फर्दर और ज्यादा ऊपर जाता हुआ नजर आ सकता है और ये मोमेंटम जो है हमें कंटिन्यू होता हुआ नजर आ सकता है। With that said, I really hope you guys enjoyed this episode. पसंद आया प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। कोई भी डाउट है please feel free to ask it in the comment section below and I will see you guys in the next one.